दोस्तों, अगर आप भी लॉन्ग टर्म के लिए safe, secure and 100% risk free investment करना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं PPF यानी कि Public Provident Fund से जुड़े सभी ए टू जेड रूल के बारे में। PPF क्या होता है, कौन-कौन PPF account ओपन कर सकता है, कब इसको क्लोज करवा सकते हैं, कितने समय के लिए इन्वेस्टमेंट करना होता है और क्या इसके latest interest rate चल रहे हैं। साथ में अपन देखेंगे PPF Calculator की मदद से कैसे आप चार सौ दस रुपए जमा करके दो करोड़ के मालिक बन सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश और आप देख रहे हैं Banking Baba यूट्यूब चैनल। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं PPF क्या है। तो PPF जो है सबसे ज्यादा पॉपुलर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है और सेविंग प्रोडक्ट है, क्योंकि यहां पर जो आपका पैसा है hundred percent government of India के पास में सेफ रहता है। उसी के साथ साथ जो बैंक एफडी के अंदर आपको इंटरेस्ट मिलता है उससे भी ज्यादा इंटरेस्ट आपको यहां पर मिल जाता है और साथ में आप इनकम टैक्स के अंदर भी बेनिफिट ले सकते हैं। जैसे कि पैसा जो भी आप इसमें इन्वेस्ट करेंगे उसकी आपको डिडक्शन मिल जाएगी एट्टी सी के अंदर, उससे आप अपना टैक्स अमाउंट कम कर सकते हैं। उसी के साथ साथ जो भी इंटरेस्ट मिलेगा और मैच्योरिटी पे आपको पूरा पैसा रिटर्न मिलेगा वो पूरा का पूरा अमाउंट आपके लिए टैक्स फ्री होता है। तो आपको PPF से रिलेटेड टैक्स के बारे में कोई भी सोचने की जरूरत नहीं है। अब बात करते हैं कौन-कौन इसमें इन्वेस्ट कर सकता है। तो जो पर्सन इसमें इन्वेस्ट करेगा वो रेजिडेंट इंडियन होना चाहिए। उसी के साथ साथ कोई भी गार्जियन अपने माइनर के नाम पर भी अकाउंट ओपन कर सकता है और एक पर्सन एक टाइम पर एक ही अकाउंट ओपन कर सकता है, चाहे वो पोस्ट ऑफिस के अंदर ओपन करे या किसी भी बैंक के अंदर ओपन करे, एक पर्सन के नाम पर एक समय में एक ही अकाउंट हो सकता है। और ज्वाइंट अकाउंट खोलने की फैसिलिटी आपको यहां पर नहीं मिलती है। अब बात करते हैं डिपॉजिट से रिलेटेड। तो मिनिमम आप पाँच सौ रुपए इसमें जमा करवा सकते हैं और मैक्सिमम एक साल के अंदर डेढ़ लाख रुपए जमा करवा सकते हैं। जब भी आप अकाउंट ओपन करवाएंगे आपको कम से कम पाँच सौ रुपए देकर अपना अकाउंट ओपन करवाना पड़ेगा और पंद्रह सालों के लिए अकाउंट होता है तो हर साल आपको पाँच सौ रुपए कम से कम जमा करवाना पड़ेगा। अगर आप किसी साल में जमा नहीं करवाते हैं तो आपका अकाउंट डिसकंटिन्यू कर दिया जाएगा। तो आपको रिवाइव करने के लिए पचास रुपए की पेनल्टी पे करनी पड़ेगी और जितने सालों आपने पेमेंट नहीं किया उतने सालों का हर साल पाँच सौ रुपए आपको ऐड करना पड़ेगा। सपोज आपने दो साल पेमेंट किया पाँच सौ पाँच सौ रुपए, उसके बाद में तीसरे साल से लेकर आप आठवें साल तक गायब थे, कहीं भी आपने पेमेंट नहीं किया, तो पांच सालों का पाँच सौ पाँच सौ रुपए आपको मिलाकर पच्चीस सौ रुपए और ऊपर से पचास रुपए की आपको एक्स्ट्रा पेनल्टी पे करनी पड़ेगी, फिर ही आपका अकाउंट वापस स्टार्ट हो जाएगा। और एक अकाउंट चल रहा है तो आप दूसरा अकाउंट उसके अलावा कहीं खुला नहीं सकते, तो आपको वो ही रिवाइव करवाना पड़ेगा। तो आपका कहीं भी अकाउंट ओपन है तो उसको चालू जरूर से करवा लें। और मैक्सिमम जो है डेढ़ लाख रुपए आप जमा करवा सकते हैं एक फाइनेंशियल ईयर के अंदर, यानी कि अप्रैल से मार्च के अंदर आप डेढ़ लाख रुपए ही इसमें जमा करवा सकते हैं। पहले एक रूल हुआ करता था जिसमें आप एक साल में बारह बार ही डिपॉजिट करवा सकते थे, लेकिन अब ऐसी कोई लिमिट नहीं है। आप जितने बार भी इसमें जमा करवाना चाहें पैसा जमा करवा सकते हैं। मिनिमम आप पचास रुपए से जमा करवा सकते हैं, लेकिन पाँच सौ रुपये आपका एक साल के अंदर जमा होना जरूरी है। और अगर आप एक गार्जियन हैं किसी माइनर के, तो उस माइनर के या फिर आपके टोटल मिलाकर डेढ़ लाख रुपए ही जमा किए जा सकते हैं। आप ऐसा नहीं कि आप खुद का भी अकाउंट ओपन कर ले और आप अपने माइनर चाइल्ड का भी अकाउंट ओपन कर लें और दोनों में डेढ़ डेढ़ लाख रुपए जमा करवाने की सोचते हैं, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। एक पर्सन का डेढ़ लाख रुपए ही मैक्सिमम इन्वेस्ट हो सकता है, वो चाहे खुद के नाम से करे या वो अपने माइनर चाइल्ड के नाम से करे। और ये जो PPF account होता है वो पंद्रह कंप्लीट फाइनेंशियल ईयर के लिए होता है। सपोज आज आप अपना अकाउंट ओपन करवाते हैं तो आपका पहला ईयर यहां से स्टार्ट नहीं होगा, अगली जो एक अप्रैल की तारीख आएगी वहां से आपका काउंटिंग स्टार्ट होगा, वहां से लेकर पंद्रह सालों के लिए अकाउंट ओपन होगा। तो अगर आपको सोलह साल के लिए पैसा जमा करवाना है तो आप आज अकाउंट ओपन करवा सकते हैं, और अगर आपको इफेक्टिवली पूरे के पूरे पंद्रह साल के लिए ही अकाउंट ओपन करवाना है तो आप तीस या फिर इकतीस मार्च को अपना अकाउंट ओपन करवा सकते हैं, जिससे कि एक अप्रैल से आपकी काउंटिंग स्टार्ट हो जाएगी पंद्रह सालों के लिए। अब बात करते हैं रेट ऑफ इंटरेस्ट की, आपको किस रेट पर इंटरेस्ट मिलेगा। तो अभी जो करंट interest rate चल रहे हैं वो है सात पॉइंट एक परसेंट के, यानी कि सेवन पॉइंट वन परसेंट। पिछले ढाई सालों से यही interest rate कंटिन्यू हो रही है। तो आप अपना पैसा जो भी इसमें जमा करेंगे आपको उसके ऊपर सात पॉइंट एक परसेंट से इंटरेस्ट मिलता जाएगा। अब यहाँ पर एक बात ध्यान रखने वाली क्या है कि आप कभी भी अपना पैसा PPF के अंदर जमा करवाते हैं तो एक से लेकर पांच तारीख के बीच में ही अपना पैसा जमा करवाएं। जैसे कि अभी चल रहा है जुलाई, और आज दस जुलाई को अगर आप सपोज पैसा जमा करवाते हैं तो आपको जुलाई का interest rate नहीं मिलेगा, आपको जो interest rate मिलेगा वो अगस्त से मिलना स्टार्ट होएगा। तो एक से पांच जुलाई के बीच में अगर आप पैसा जमा करवा देते तो आपको जुलाई का भी इंटरेस्ट मिलता। तो इसीलिए ये बेनिफिट लेने के लिए आप एक से पांच तारीख के बीच में ही अपना पैसा जमा करवाएं। अगर आपको जुलाई का इंटरेस्ट नहीं मिल रहा है तो फिर अभी जमा करवाने का कोई फायदा नहीं है, आप एक से पांच अगस्त के बीच में अपना पैसा जमा करवा सकते हैं। और ये मंथली बेसिस पर इंटरेस्ट की कैलकुलेशन करने के बाद में पूरे साल भर का आपका जो भी इंटरेस्ट बनता है वो मार्च के महीने में आपके PPF account में जोड़ दिया जाता है, जिससे कि अगले साल जो आपको कंपाउंडिंग का बेनिफिट भी मिलने लग जाता है। अब जैसा कि आपने देखा, इसमें अकाउंट ओपन करवाने के बाद में आपको पंद्रह सालों तक अकाउंट कंटिन्यू करना होता है, जो कि काफी लंबा पीरियड है। तो इसीलिए आपको गवर्नमेंट की तरफ से फैसिलिटी दी जाती है, आप इसके ऊपर loan भी ले सकते हो या फिर आप बीच में कुछ पैसा निकालना चाहो तो वो भी निकाल सकते हो। तो इसकी क्या कंडीशन है आइए देखते हैं। जिस साल में भी आपने अकाउंट ओपन करवाया है उस साल को तो हटा दो, उसके बाद का एक साल कंप्लीट होने के बाद से फिफ्थ ईयर कंप्लीट होने तक आप loan ले सकते हैं। आपके अकाउंट में loan वाली डेट पर, यानी कि जिस दिन भी आप loan ले रहे हैं उससे पिछले साल कंप्लीट होने तक जितना भी पैसा था उस अमाउंट का 25% पैसा आप loan पर ले सकते हैं। सपोज आपने दो साल में पैसा जमा करवा दिया तीन लाख रुपए, अब अगले साल में आपको loan लेना है तो तीन लाख रुपए का आप पच्चीस परसेंट अमाउंट loan ले सकते हैं। और एक बार अगर आप loan ले लेते हैं तो उसका रीपेमेंट करना होगा आपको, और उस रीपेमेंट करने के बाद में ही आप दोबारा से loan लेना चाहें तो फिर से ले सकते हैं। एक साल में एक बार आप loan ले सकते हैं, लेकिन दूसरे साल से पांचवें साल तक आप loan जो है वो काफी बार ले सकते हैं, हर साल में एक बार ले सकते हैं। अब इसके रीपेमेंट की बात करें तो मैक्सिमम loan आपको छत्तीस महीने के लिए मिलता है। तो आप एक बार जो loan ले लेते हैं एक परसेंट की रेट पर आपको मिलता है आपका PPF अमाउंट के एक्स्ट्रा रेट पर, तो आप छत्तीस महीने तक सेम अमाउंट पर आपको loan मिला रहेगा। अगर आप छत्तीस महीने के अंदर रीपेमेंट नहीं करते हैं तो जो loan का interest rate है वो काफी ज्यादा हैवी हो जाता है, आपको छह परसेंट की रेट से loan मिलता है। फिर आपका जो अमाउंट है PPF के अंदर उसी में से उसको एडजस्ट भी कर लिया जाता है। अब बात करते हैं partial withdrawal के बारे में। जिस साल में अकाउंट ओपन करवाया उसके पांच सालों तक तो आप loan ले सकते हैं, उसके बाद में भी आपको पैसे की रिक्वायरमेंट आती है तो आप partial withdrawal कर सकते हैं, यानी कि PPF account से अपना पैसा परमानेंट बेसिस पे निकाल सकते हैं। मैक्सिमम फिफ्टी परसेंट पैसा आपको परमानेंट बेसिस पे मिल जाता है। और ये जो फिफ्टी परसेंट अमाउंट है पिछले साल आपका जो बैलेंस था वहां तक देखा जाता है, तो आप उतना ले सकते हैं। स्टार्टिंग के पीरियड में आप एक से लेकर पांच साल तक loan ले सकते हैं, उसके बाद में आप partial withdrawal कर सकते हैं। तो गवर्नमेंट आपको फैसिलिटी देती है, किसी को इमरजेंसी हो जाती है पैसे की तो वो ये फैसिलिटी यूज कर सकता है। अब देखिए, अभी तक अपन ने देखा आप loan भी ले सकते हैं और कुछ पैसा भी निकाल सकते हैं। इसके अलावा एक काफी लोग सवाल पूछते हैं, सर क्या हम इसको बीच में ही बंद करवा सकते हैं, क्या फैसिलिटी मिल जाती है प्री मैच्योर क्लोज करवाने की? तो PPF account के अंदर ऐसी फैसिलिटी नहीं मिलती है, लेकिन कुछ कंडीशंस है, काफी सीरियस कंडीशन है, अगर वो किसी के साथ भी हो जाती है तो उस कंडीशन में प्री मैच्योर क्लोज भी किया जा सकता है, यानी कि पंद्रह साल से पहले ही अकाउंट को क्लोज भी किया जा सकता है। अब क्या-क्या कंडीशन है? पहली जो कंडीशन है, लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज का अगर ट्रीटमेंट हो रहा है अकाउंट होल्डर का, कोई ऐसी बीमारी हो गई है जो फिर जानलेवा बीमारी साबित हो सकती है, तो अकाउंट होल्डर का या फिर उसके स्पाउस का या उसके डिपेंडेंट चिल्ड्रन का या उसके पेरेंट्स का, किसी के भी ऐसा डिजीज हो गई है और उसका ट्रीटमेंट करवाना है, उस कंडीशन में पैसे की रिक्वायरमेंट है, तो आप इसको क्लोज करवा सकते हैं। आपको सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट जो है वो मेडिकल बिल वगैरह जमा करवाने पड़ेंगे और आप अपना अकाउंट क्लोज करवा सकते हैं। इसके अलावा आप हायर एजुकेशन अपने बच्चों के लिए, उसके लिए आपने पैसा जमा किया हो, आपको हायर एजुकेशन के लिए भेजना है, इंडिया में हो चाहे आउटसाइड इंडिया हो, उसके लिए अब आपको फीस के बिल वगैरह शो करके आप उसको भी क्लोज करवा सकते हैं। और तीसरा जो कंडीशन आती है, अगर आपका स्टेटस एनआरआई हो जाता है, यानी कि आप रेजिडेंट थे, आपने अकाउंट ओपन करवा लिया, आप पैसा जमा करवा रहे थे, किसी साल में आपका स्टेटस एनआरआई हो जाता है, आप इंडिया से बाहर चले जाते हैं, तो उस कंडीशन में भी आप अपना अकाउंट को क्लोज करवा सकते हैं। और अकाउंट ओपन होने के बाद में पाँच साल कंप्लीट होने के बाद में ही प्री मैच्योर की फैसिलिटी मिलती है। जैसा कि आपको बताया था पाँच सालों तक तो आप loan की फैसिलिटी ले सकते हैं, और जैसा कि ये 80C के लिए एलिजिबल डिडक्शन है तो वहां पर आपको पाँच सालों के लिए पैसा जमा करके रखना होता है, तो पाँच सालों के बाद ही आप premature closure की फैसिलिटी यूज कर सकते हैं। और आपको जो interest rate चल रहा होगा 7.1 का रेट है तो एक परसेंट का आपको पेनल्टी चार्ज किया जाता है। उसके बाद में 6.1 परसेंट से आपका इंटरेस्ट पूरे पीरियड का कैलकुलेट किया जाएगा और वो आपको पे आउट किया जाएगा। और उसके अलावा अकाउंट होल्डर की अगर डेथ हो जाती है तो उस कंडीशन में भी अकाउंट को क्लोज कर दिया जाता है। नॉमिनी को या फिर लीगल हेयर को अकाउंट कंटिन्यू करने का ऑप्शन नहीं मिलता है। जिस दिन अकाउंट होल्डर की डेथ हो जाती है अकाउंट को क्लोज कर दिया जाता है। उसके अलावा अकाउंट के 15 साल कंप्लीट हो जाते हैं तो मैच्योर हो जाता है अकाउंट। आप क्लोज करवाना चाहें तो क्लोज करवा सकते हैं विथ डिपॉजिट, जितना भी इंटरेस्ट बनता है पूरा का पूरा पैसा आप निकाल सकते हैं। इसके अलावा extension का भी आपको ऑप्शन मिल जाता है। आप चाहते हैं अकाउंट को 15 साल के बाद क्लोज नहीं करवाने का, आप दोबारा से उसको इन्वेस्ट रखना चाहते हैं तो आपको ऑप्शन मिल जाता है। आप विथ डिपॉजिट भी कंटिन्यू कर सकते हैं, विदाउट डिपॉजिट भी कंटिन्यू कर सकते हैं। विदाउट डिपॉजिट में क्या है, आपको और पैसा जमा नहीं करना है, आपका अकाउंट बस ऐसे ही कंटिन्यू होता जाएगा, जो आपने डिपॉजिट कर दिया उसके ऊपर बस इंटरेस्ट मिलता जाएगा। विथ डिपॉजिट करना चाहते हैं तो आपको हर साल वो रूल है जो पाँच सौ रुपये से लेकर डेढ़ लाख रुपए तक का वो एप्लीकेबल हो जाएगा। तो विथ डिपॉजिट में आप वो रूल को फॉलो करते हुए अकाउंट को कंटिन्यू कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको 15 साल कंप्लीट होने के बाद में एक साल के अंदर अंदर पोस्ट ऑफिस या फिर बैंक जहां पे भी आपका अकाउंट है उसको इन्फॉर्म करना होगा कि कैसे आप कंटिन्यू करना चाहते हैं, विथ डिपॉजिट या फिर विदाउट डिपॉजिट। सपोज आपने बैंक को इन्फॉर्म नहीं किया तो आपने विदाउट डिपॉजिट वाला कंटिन्यू हो गया आपका अकाउंट, तो इन्फॉर्म नहीं किया और एक साल के बाद 15 साल कंप्लीट होने के एक साल के बाद आपको लगता है कि आप विथ डिपॉजिट करना चाहते हैं तो फिर ऐसा ऑप्शन नहीं मिलेगा, क्योंकि आपने पिछले साल में कुछ भी जमा नहीं करवाया है, तो आपका अकाउंट वहीं पे क्लोज हो जाता है। तो आप उसके बाद में जो भी जमा करवाएंगे वो पैसा आपको वापस रिटर्न दे दिया जाएगा। अब बात करते हैं interest calculation की। तो जैसा कि आपको पता होगा मैक्सिमम लिमिट डेढ़ लाख रुपए की है, तो आप एक साल में डेढ़ लाख रुपए ही जमा करवा सकते हैं, या फिर आप मंथली बेसिस पर भी इसको जमा करवा सकते हैं बारह हजार पांच सौ रुपए करके हर महीना, जो कि एक साल का आपका डेढ़ लाख रुपए ही बनता है, या फिर एक दिन का लगभग चार सौ दस रुपए निकल के आता है। तो चलिए चलते हैं अपने Calculator के ऊपर और देखते हैं कैसा करने पे आपको कितना इंटरेस्ट मिलता है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ईयरली इन्वेस्टमेंट आप डेढ़ लाख रुपए का यहां पर कर सकते हैं। पीरियड एक बार अपन पंद्रह साल रखते हैं, रेट ऑफ इंटरेस्ट सात पॉइंट एक परसेंट है। तो यहां पर आप बाईस लाख रुपए जमा कर देंगे और लगभग आपको मैच्योरिटी पे चालीस लाख रुपए मिल जाएंगे। सपोज आपकी एज है अभी पैंतीस साल और आप अगले पच्चीस सालों के लिए और जमा करते हैं तो साठ साल की एज में आपको कितना अमाउंट मिलेगा, आइए देख लेते हैं। यहां पर आप देखेंगे आपको एक करोड़ रुपए मिल जाएंगे अगर आपकी एज अभी 35 साल है और आप 25 सालों के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं तो 1 करोड़ रुपए आपको ईजिली मिल जाएंगे। वहीं आपकी एज अगर 25 साल है और आप 35 सालों के लिए और इन्वेस्टमेंट करते हैं इसके अंदर, तो लगभग आपको 2 करोड़ से भी ज़्यादा का रिटर्न मिल जाएगा यहाँ से। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से करना। मिलते हैं आपसे फिर किसी नए और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।